एक टाइम था जब Emraan Hashmi की फिल्में आती थी और बॉक्स ऑफिस पर हिट होती थी और गाने चार्ट बस्टर रहते थे। कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि फिल्में नहीं चली लेकिन गाने चल गए, उसके चलते फिल्में भी चल पड़ी। आज की डेट की अगर बात करें तो वही Emraan Hashmi पूरी पूरी फिल्में कर रहे हैं, बड़े बड़े स्टार्स के साथ कर रहे हैं, लेकिन उनकी फिल्में नहीं चल रही है। Emraan Hashmi की आखिरी फिल्म आई थी Akshay कुमार के साथ selfie फिल्म, और फिल्म की चर्चा भी बहुत थी और कहा जा रहा था कि ये Emraan Hashmi की Comeback फिल्म हो जाएगी, लेकिन ये फिल्म Emraan Hashmi की Comeback फिल्म नहीं, कह सकते हैं कि ये फिल्म तो Emraan Hashmi की बॉलीवुड छोड़ने की फिल्म साबित हुई, क्योंकि इस फिल्म के बाद Emraan Hashmi के पास बॉलीवुड इंडस्ट्री में कोई अच्छे प्रोजेक्ट्स है ही नहीं। यही कारण है कि अब Emraan Hashmi साउथ की फिल्में कर रहे हैं। Emraan Hashmi ने अब एक साउथ की बड़ी फिल्म साइन की है, पवन कल्याण के साथ og फिल्म उन्होंने साइन की है और इस फिल्म में Emraan Hashmi नेगेटिव रोल करते नजर आएंगे। og फिल्म यानी कि orignal gangster, इस फिल्म के मेकर्स ने आज Emraan Hashmi को welcome भी किया है। Emraan Hashmi के लुक के साथ उन्होंने एक पोस्ट शेयर की है जिसमें उन्होंने Emraan Hashmi का फिल्म में welcome किया है। कहा जा रहा है कि अगर इस फिल्म में सब कुछ ठीक चलता है, क्योंकि फिल्म में पवन कल्याण है जो साउथ इंडस्ट्री के बड़े एक्टर हैं, ये फिल्म पैन इंडिया फिल्म होगी और अगर इस फिल्म से Emraan Hashmi का नेगेटिव रोल हिट होता है तो फिर Emraan Hashmi के करियर को बूस्ट मिल सकता है। हम सब इन दिनों देख रहे हैं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के ज़्यादातर एक्टर्स साउथ इंडस्ट्री की फिल्मों में काम करना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ज़्यादा चल रही है।